Hello everyone and welcome back. तो आज हम इस वीडियो के अंदर देखने वाले हैं आरआरबी के लिए जो एग्जाम आने वाला है उसका सेकंड पार्ट। और इस क्वेश्चन में मैं जीके, जीएस, GA के क्वेश्चन उठाए हैं और एमसीक्यू वही हैं जो रेलवे बार बार पूछता है। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, आपको करना क्या है भाई, वही मैं सेम चीज़ रिपीट करूँगा, वीडियो को पॉज करना है और खुद से आंसर देना है। इसके अंदर मैं बीस क्वेश्चन करूँगा और आप लोगों को भी साथ साथ में उसका एज ए एमसीक्यू ट्रीट करना है, उसको मॉक टेस्ट की तरह, और अपना चाहें तो स्कोर भी आप लोग comment section के अंदर शेयर कर सकते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, जो भोपाल गैस त्रासदी हुई थी यानी कि भोपाल गैस ट्रेजेडी, उसके अंदर कौन सी गैस लीक हुई थी, ये मैंने क्वेश्चन में ही लिख दिया है, जो थी मिथाइल आइसोसाइनेट। ये भी बहुत बार पूछा गया है। तो ये एक्सीडेंट जो हुआ था किस तारीख को हुआ था भाई, ये हमें सबको पता है कि ये, चलिए पहले आप लोग देख लीजिए, क्योंकि अगर मैं क्वेश्चन पढ़ के आंसर बता दूंगा भाई तो एक तरह का मॉक टेस्ट नहीं रहेगा। I hope आपको इसका आंसर गैस कर लिया होगा आपने। तो जो इसका सही आंसर है भाई वो है तीन दिसंबर nineteen eighty four, option number C. क्योंकि इस टाइम पे क्या हुआ था भाई, मिथाइल आइसोसाइनेट के लीक होने से बहुत लोग मर गए थे। और कई बार कंपनी के बारे में पूछा जाता है, कंपनी का नाम क्या था भाई, तो ये था Union Carbide Factory in Madhya Pradesh, जो कि भोपाल के अंदर है। उसके बाद है, ये तो मैं डिस्कस कर ही चुका हूँ आपको कि मॉक टेस्ट की तरह आपको इसको ट्रीट करना है। सेकंड है भाई, एक और एक्सीडेंट है जो हिस्ट्री में काफ़ी फेमस है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से और बार बार पूछा गया है कि जो चेरनोबिल एक्सीडेंट हुआ था वो किससे रिलेट करता है भाई, क्या वो परमाणु दुर्घटना थी, भूकंप करके था, बाढ़ करके था, या फिर एसिड रेन करके था। तो भाई ये हुआ था छब्बीस अप्रैल नाइनटीन एटी सिक्स के अंदर। I hope कि आप लोग आंसर समझ गए होंगे या फिर आप लोग गेस किया होगा। तो जो इसका सही आंसर होने वाला है वो है option number A, nuclear accident करके। यानी कि अगर भोपाल ट्रेजेडी की बात करें तो मिथाइल आइसोसाइनेट और चेरनोबिल एक्सीडेंट की बात करें तो न्यूक्लियर एक्सीडेंट। तो आंसर हो गया option number A. Next one is, इनमें से किस नदी को उसके प्रदूषकों के कारण जैविक रेगिस्तान यानी कि उसको बायोलॉजिकल डेजर्ट कहा जाता है, तो वो कौन सी नदी है? तो अभी वीडियो पॉज करके आप लोग अपना आंसर देखिएगा, लेकिन हम देखते हैं इसका आंसर। उस रिवर को भी एक हिंट है कि सोरो ऑफ बंगाल भी बोला जाता है। क्यों? क्योंकि जो भी इंडस्ट्री का है या फिर शहरों का या कृषि का, किसी भी तरह का जो भी उससे पॉल्यूटेंट निकलता है वो सारा ही जाता है उस नदी के अंदर। तो उस नदी का नाम है भाई option number C, Damodar river. तो क्या आप मुझे comment section में बता सकते हैं कि सोरो ऑफ बिहार किसको कहा जाता है, यानी कि कौन सी नदी को बोला जाता है? उसके बाद है, who is the founder of Ramakrishna Mission. काफ़ी इजी क्वेश्चन है, तो I hope आप लोगों को आंसर पता ही होगा इसका। तो इसका जो सही आंसर है वो क्या है भाई, पहली बात तो ये कि ninety eight, sorry, eighteen ninety seven के अंदर ये फाउंड हुई थी और जिन्होंने फाउंड की थी उनके गुरु का नाम था रामकृष्ण परमहंस, तो उन्हीं के नाम पर ये रखा गया था रामकृष्ण मिशन। तो ये थे भाई स्वामी विवेकानंद। आंसर है ऑप्शन नंबर सी।
तो भाई फिर से मैं वही बात बोलूँगा, अगर आप पहली बार आए चैनल पर तो सब्सक्राइब कीजिएगा और इन तीनों के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। इनकी पीडीएफ तो आपको टेलीग्राम पे मिलेगी ही, साथ में अगर आप लोगों को कोई क्वेरी है तो मेरे को Instagram पे और Facebook पे पूछ सकते हैं, डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको इनका लिंक मिल जाएगा। नेक्स्ट है, किसने कहा था कि वेदों की ओर चलें, let's go back to Vedas. क्यों? क्योंकि भाई मेन रीज़न क्या था कि उनको जो वैदिक कल्चर था उनमें ज़्यादा बिलीव था, क्योंकि वो सुपरस्टिशियन यानी कि जो भी रीति रिवाज थे या बुरे थे या अच्छे थे उनके खिलाफ थे। और एक हिंट ये भी है कि उन्होंने सत्यार्थ प्रकाश करके एक बुक लिखी थी। I hope आपने सबने गेस कर ही लिया होगा, आंसर ऐसा ही इसका option number B Dayanand Saraswati. और ये क्वेश्चन तो भाई एग्जाम का फेवरेट है भाई, बहुत बार पूछा गया है क्वेश्चन। उसके बाद है, इनमें से किसको भारत का मार्टिन लूथर कहा जाता है? ऑप्शन आपके सामने है, आप वीडियो पॉज कर कर पहले अपना आंसर सोच सकते हैं। तो चलिए अब डिस्कस करते हैं, क्योंकि ऐसा हुआ क्यों? क्योंकि एनी बेसेंट ने स्वामी दयानंद जी के बारे में कहा था कि वो पहले ऐसे इंसान हैं जिन्होंने कहा है India is only for Indians, यानी कि भारत जो है वो भारतीयों के लिए है। तो आंसर हो जाएगा इसका option number A, Swami Dayanand Saraswati. Next है, the tenth schedule of Indian constitution deal with, यानी कि आपको पता है एट प्रेजेंट बारह अनुसूची हैं हमारे संविधान के अंदर। जब संविधान बना था तब कितनी थी? तब आठ थी, बाद में संशोधन कर कर चार और ऐड की गई, तो टोटल बारह हैं। तो उसमें से दसवीं जो शेड्यूल है वो किसके साथ संबंधित है, किसके साथ डील करता है? तो वीडियो पॉज करके पहले आप अपना आंसर देखिएगा, उसके बाद हम बात करते हैं इसके क्वेश्चन के आंसर की। तो ये बात करता है एंटी डिफेक्शन लॉ के बारे में, यानी कि दल बदल विरोधी कानून। इसके बारे में डीपली तो आप इसमें पढ़ सकते हैं, या फिर आप लोग मेरी पॉलिटी की सीरीज देख लीजिएगा, वहाँ पे काफ़ी डीपली डिस्कस किया हुआ है, क्योंकि ये 52 अमेंडमेंट एक्ट के बाद ऐड किया गया था। तो आंसर है एंटी डिफेक्शन लॉ। नेक्स्ट है, संविधान में हमारे देश को किस नाम से जाना जाता है? भाई बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, क्योंकि इसके बारे में तो अभी लास्ट ईयर में बात करूँ तो एक हाई कोर्ट के अंदर पिटीशन भी डली थी कि इंडिया का नाम चेंज कर कर भारत कर दिया जाए। हालांकि वो सुप्रीम कोर्ट ने डिसमिस कर दी थी, क्योंकि ऑलरेडी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर हमारे दो नाम मेंशन किए हुए हैं, इंडिया एंड भारत। क्योंकि अगर मैं आर्टिकल नंबर वन की बात करूं, वो कहता है कि India that is Bharat shall be a union of state and the territory. तो यहाँ पे दोनों नाम पहले से ही मेंशन कर रखे हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा? Option number A. Next है, एक कंप्लीट और formal rendition of national anthem takes, यानी कि जब भी हम राष्ट्रगान गाते हैं तो भाई टोटल उसको कितना समय लगता है, वो ऑफिशियली बात करूँ मैं तो ये बात हमें सबको पता है कि जन गण मन जो है हमारा नेशनल एंथम है और इसको एडॉप्ट किया गया था हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर चौबीस जनवरी नाइनटीन फिफ्टी को। तो आंसर क्या होगा भाई इसका? Option number C, fifty two seconds.
नेक्स्ट है नेचुरल रबड़ कंटेंट्स, जो प्राकृतिक रबड़ होती है भाई उसके अंदर क्या शामिल होता है बेसिकली। तो वीडियो पॉज करके आंसर सोचिएगा भाई, फिर मैं डिस्कस करता हूँ, क्योंकि इसको अलग नाम से भी जाना जाता है, मतलब और नाम क्या है इसके, लेटेक्स बोल देते हैं भाई इसको, अमेजोनियन रबड़ भी बोल देते हैं, लेकिन जो इसका मेन कंटेंट है वो होता है पॉलीमर ऑफ आइसोप्रीन। तो आंसर क्या है, option number B isoprene. Next है बॉक्साइट इनमें से किस धातु का अयस्क है, that means किस मेटल का और है। तो ये है भाई एल्यूमिनियम का, option number C. That means के बॉक्साइट से हमें क्या मिलता है, एल्यूमिनियम मिलता है, क्योंकि और से ही हमें और को एक्सट्रैक्ट कर कर ही हमको लोगों को मेटल मिलता है। तो answer option number C aluminium. Next, अब ये काफ़ी ट्रिकी क्वेश्चन है और मैं ये भी बेट लगा सकता हूँ कि बहुत सारे लोग इसका आंसर गलत देंगे। क्यों देंगे वो भी देख लेते हैं। अभी क्वेश्चन है कि जो जर्मन सिल्वर है उसके अंदर सिल्वर कितने परसेंट होता है, hundred percent, fifty percent, zero percent या फिर नन ऑफ द अबव. तो अभी पहले तो आप लिख लीजिए जर्मन सिल्वर, आप लोगों ने अपने घरों के अंदर इसके बर्तन देखे होंगे भाई, इस तरह की कटोरियाँ। तो अब बात करते हैं कि ये जो वाइट कलर का एलोय है इसके अंदर पंद्रह परसेंट तो निकल होता है, थर्टी फाइव परसेंट जिंक होता है और फिफ्टी परसेंट कॉपर होता है। और सिल्वर कितने परसेंट है भाई, उसका तो कहीं जिक्र ही नहीं हुआ हुआ। दैट मीन्स सिल्वर कितना है, ज़ीरो परसेंट है। अब इसको जर्मन सिल्वर क्यों बोलते हैं भाई, क्योंकि जब ये अलॉय बनता है तो इस कलर का अलॉय बनता है, तो एक तरह से देखने में सिल्वर का आता है, इसलिए इसको जर्मन सिल्वर बोल देते हैं। दैट मीन्स इसका आंसर हो जाएगा सी, ज़ीरो परसेंट। वाइट कलर है इसलिए इसको सिल्वर बोल देते हैं भाई, जर्मन सिल्वर। तो आई होप आप लोगों को क्वेश्चन तो समझ आ ही गया होगा, लेकिन आप ये नहीं सोचेंगे कि इसका आंसर जीरो भी हो सकता है। नेक्स्ट है, जब भी लोहे को जंग लगता है, रस्ट लगता है, तो उसका वेट क्या होता है, क्या वो इंक्रीज होता है, डिक्रीज होता है, उतना ही रहता है, या फिर अनसर्टेन यानी कि घटता बढ़ता रहता है। तो भी जैसे ही आयरन जो है ऑक्सीजन से रिएक्ट करेगा तो वो आयरन ऑक्साइड बनाएगा, और इस केमिकल रिएक्शन के बाद जो है, मान लीजिए अगर ये लोहा है तो इसके ऊपर क्या होगा, ऑक्सीजन जमना शुरू हो जाएगा, यानी कि आयरन ऑक्साइड बनना शुरू हो जाएगा। दैट मीन्स कोई चीज़ उसके अंदर ऐड हो रही है, अगर किसी चीज़ के अंदर कोई चीज़ ऐड हो रही है दैट मीन्स वो इंक्रीज करेगा, ना कि डिक्रीज। तो answer option number A. Next question है कि भारत रत्न से सम्मानित होने वाले पहले संगीतकार कौन थे? तो चार ऑप्शन जो है आपके सामने हैं भाई। राइट आंसर क्या है इसका, ये भी बहुत से कम लोगों को नॉलेज होगी इस क्वेश्चन के बारे में। तो इस क्वेश्चन का आंसर है कि जो पहले सिंगर थे जो भारत रत्न से अवार्डी थे वो थे श्रीमती एम एस सुब्बुलक्ष्मी जी।
तो 2001 के अंदर लता मंगेशकर जी को मिला था, 1999 के अंदर रविशंकर जी को और 2009 के अंदर भीमसेन जोशी को। लेकिन 1998 के अंदर मिला था एम एस सुब्बुलक्ष्मी जी को, यानी कि इन सबसे पहले मिला हुआ है एम एस सुब्बुलक्ष्मी को। तो आंसर हो गया इसका ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद है who was the first actress to be conferred with the honour of Padma Shri, इनके पहली अभिनेत्री कौन सी थी जिनको पद्मश्री से नवाजा गया था? तो भाई ये थी option number D Nargis Dutt 1958 के अंदर। और ये वो ऑर्डर है भाई जिससे हम लोग हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड के ऑनर को रैंक कर सकते हैं। इनके सबसे बड़ा है भारत रत्न, फिर आता है पद्म विभूषण, फिर आता है पद्म भूषण और लास्ट में आता है पद्मश्री। तो आंसर हो गया option number D Nargis Dutt. उसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन भी भाई बहुत एग्जाम में पूछा गया, फ्रिक्वेंटली पूछा गया है। Who is the first lady recipient of Dada Saheb Phalke award, क्योंकि ये सिनेमा के अंदर दिया जाता है और जो फर्स्ट लेडी थी जिनको मिला था, आई होप आप लोग सब जानते ही हैं, ये उनकी इमेज है। आंसर है option number C Devika Rani. और 2018 के अंदर भाई अमिताभ बच्चन को भी दिया गया ये अवार्ड। नेक्स्ट है, इंडिया अपनी लॉन्गेस्ट इंटरनेशनल बॉर्डर किसके साथ शेयर करता है? क्या वो भूटान है, पाकिस्तान है, चाइना है या बांग्लादेश है? ये क्वेश्चन भी काफ़ी कंफ्यूजिंग रहा है। तो इसका सही आंसर क्या है भाई? ये है बांग्लादेश। अब बांग्लादेश क्यों है? क्योंकि भी किसी समय पर बांग्लादेश भी इंडिया का ही पार्ट था। तो एक तरह से अगर मैं एक रफ डायग्राम बनाऊं उस तरफ का, ठीक है, तो एक तरह से अगर मैं इस बांग्लादेश को कंसीडर करूं तो ये इधर से लेकर भाई साहब इधर जितना भी है और ये ये पूरा एरिया जो है ये इंडिया के साथ ही बॉर्डर शेयर करता है, इसीलिए इसकी बाउंड्री जो है चार हज़ार छियानवे किलोमीटर की बाउंड्री शेयर करता है इंडिया से। तो आंसर क्या हो जाएगा? Option number D. नेक्स्ट है, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड के अंदर हाईएस्ट पीक कौन सी है, यानी कि सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है? ऑप्शन आप लोगों के सामने है, तो आप लोग सही आंसर दीजिएगा इसका। तो आंसर क्या है इसका सही भाई? Option number B Saddle Peak, क्योंकि जो कि 732 मीटर है। अगर हम बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो 19वां क्वेश्चन है, सेकंड लास्ट क्वेश्चन हमारी वीडियो का, कि इंडिया के अंदर हिमालयन रेंज की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, यानी कि हाईएस्ट पीक कौन सी है भाई? मैं बात कर रहा हूँ हिमालयन रेंज की, क्योंकि अगर मैं सबसे वर्ल्ड की सबसे ऊंची चोटी की बात करूँ फिर तो माउंट एवरेस्ट आ जाएगा, लेकिन ये नेपाल के अंदर, इंडिया के अंदर नहीं है। बात की जा रही है इंडिया की, तो भाई ये आंसर क्या होगा इसका? कंचनजंगा। क्योंकि अगर मैं के टू की बात करूँ, क्योंकि के टू भी बहुत ऊंची है, लेकिन वो कराकोरम रेंज के अंदर आती है। क्वेश्चन में पूछा गया है हिमालयन रेंज की, तो आंसर क्या हो जाएगा? Kanchenjunga, option number B. और आज का जो लास्ट क्वेश्चन है हमारा, वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि इंडिया का रैंक क्या रहा है अब की बार वर्ल्ड बैंक के ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स के अंदर।
तो आई होप आपको लोगों ने आंसर सोच ही लिया होगा भाई। तो जिसका आंसर सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, एक सौ सोलहवां रैंक है। तो भाई जितने भी लोगों ने इस वीडियो को as a mock test treat किया था वो अपना स्कोर शेयर कर सकते हैं comment section के अंदर। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो, आपको फ़ायदा मिल रहा है तो लाइक करें और अपने स्टडी ग्रुप में शेयर करें ताकि और लोग भी हमारे इस वीडियो से, चैनल से जुड़ पाएँ। तो चलिए, थैंक्स फॉर वॉचिंग, जल्दी मिलेंगे नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए देखते रहिएगा एनीबडी कैन लर्न जीके।